Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र Bsc 3rd year में है उनके लिए military studies का पेपर लेके आए हैं। सेकंड पेपर है जिसका नाम हो जाएगा सैन्य मनोविज्ञान। अब सैन्य मनोविज्ञान की बात करने वाले हैं, ये पेपर का नाम हो जाएगा। अब यहाँ हम बात करने वाले हैं military studies के सेकंड पेपर में 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लेके आएंगे। मैं आपसे वादा करता हूं, इनके अलावा कुछ और मत पढ़ना, पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। यही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और यही आपके पेपर में छपेंगे। आप देख लेना, आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आप बिहार की किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आप एमपी मतलब कि मध्य प्रदेश की किसी यूनिवर्सिटी, यूके मतलब उत्तराखंड के आप किसी यूनिवर्सिटी से हैं, टोटल सिलेबस यही है और यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे। आपके पास बुक होगा, बुक नहीं है तो नोट्स तो आपने लिए होंगे जिसपे गैस पेपर क्वेश्चन बैंक बोलते हैं, सीरीज बोलते हैं, जो मार्केट में बिकती है छोटे छोटे गैस पेपर। आप उस पर टिक लगा लो, बस जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूं उन पे टिक लगा लो, वहीं से पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं अपने तरफ से भी इनके नोट्स दे दूंगा, आप यहां से पढ़ सकते हैं, बिल्कुल फ्री नोट्स दूंगा। आप टेलीग्राम सीधे जाइए Play Store पर, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करिए और अच्छी तरीके से पढ़ाई करिए। हमने सारी सुविधाएं दे रखी हैं, कोई इशू नहीं है। आप ये चाहते हैं कि मैं नोट्स को डाउनलोड करूं और किसी भी कैफे पे जाकर निकलवा लूं, ठीक है, किसी भी कंप्यूटर सेंटर पे जाकर निकलवा लूं, निकलवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वो भी हमने तरीका, हमारी साइट से डाउनलोड करोगे तो आपके पास PDF मिलेगी। आप केवल ऐप से पढ़ना चाहते हो तो फ्री पढ़ सकते हो, कोई इशू नहीं है। हमने सारी सुविधाएं की आपके लिए। अब देखो यहाँ पहला क्वेश्चन है 2022 में क्या आने वाला है, इस पर टिक लगा लो। पहला क्वेश्चन है बेटा सैन्य, देखो यहाँ बोला गया सैन्य मनोविज्ञान, ठीक है, सैन्य मनोविज्ञान के उद्विकास के बारे में, मतलब उसका विकास कैसे हुआ, उद्भव कैसे हुआ, उसका विकास कैसे हुआ, उसके बारे में आपको याद कर लेना है। साथ ही साथ सैन्य मनोविज्ञान और सामान्य मनोविज्ञान का ही एक विशिष्ट अंग है, कह सकते हैं जो सैन्य मनोविज्ञान है वो सामान्य मनोविज्ञान का ही एक विशिष्ट अंग है, ये आपको स्पष्ट करना होता है, तो आप इसको याद करेंगे। प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध को अच्छी तरीके से याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध, ठीक है। यहाँ बोला गया है देखो सैनिकों की मनोवैज्ञानिक चयन प्रक्रिया से आप क्या समझते हैं? जो सैनिक होते हैं उनकी मनोवैज्ञानिक जो चयन प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया को से आप क्या समझते हैं, ठीक है, वो आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे। देखो बुद्धिमान से आप क्या समझते हैं, सॉरी बुद्धिमापन से, तो बुद्धिमापन का मतलब क्या होता है, आपकी जो ब्रेन है वो कितनी तेज है वो मापन किया जाता है। तो बुद्धि बुद्धिमापन से आप क्या समझते हैं, उनका जो कह सकते हैं परीक्षण के प्रकार कितने होते हैं, तो बुद्धि को परीक्षण कितने प्रकार से कर सकते हैं वो आपको याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, यहाँ बोला गया है, देखो यहाँ बोला गया है सैन्य जो परीक्षण होता है, सैन्य परीक्षण होता है, उनके स्वरूपों और उनके महत्व की व्याख्या करनी है। मतलब कि आपको जो सैन्य परीक्षण होगा उसका स्वरूप कैसा होगा, उनके महत्व क्या होंगे, ये हमें याद करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा मानव व्यवस्था, मतलब कि व्यवस्था जो होती है उनके सैनिक के महत्व क्या होते हैं। जैसे मानव व्यवस्था में सैनिक के महत्व क्या होते हैं, आप उनको उल्लेख करना है, उन्हें याद करना है। मानव व्यवस्था में जो होता है सैनिकों का जो महत्व होता है वो क्या होता है, उसके बारे में याद करना है। आप जानते हैं नेतृत्व का युद्ध में क्या स्थान होता है वो आप देखेंगे। और जैसे कि सैनिक नेता, देखो कह रहा है जैसे यहां बोला गया है एक सैनिक नेता के स्पष्ट आ, कह सकते हैं एक प्रमुख अंग आपको स्पष्ट करना है, कह सकते हैं एक प्रमुख गुणों के बारे में आपको बताना है। जैसे कि एक सैनिक ने, एक सैनिक नेता के प्रमुख गुण क्या होते हैं, एक सैनिक नेता है तो उसके गुण क्या होने चाहिए, उस गुणों का वर्णन करना है और नेतृत्व का जो युद्ध से आप क्या स्थान है वो आप याद करेंगे। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है मनोबल को बढ़ाएं या फिर भंग करने के कारण क्या होते हैं। जैसे मनोबल को बढ़ाने के लिए और उनको भंग करने के जो कारण होते हैं उन कारणों को आपको याद कर लेना है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन होता है जिसे कहते हैं सैनिक, ठीक है, जो सैनिक जीवन में समूह जो गणितात्मक कह सकते हैं उनके तात्पर्य क्या होते हैं, ठीक है। आप ये देखेंगे कि जो सैनिक जीवन है उनमें समूह जो गणितात्मकता से क्या तात्पर्य होता है वो आप याद देखेंगे, उनके महत्व को याद करेंगे, उनके प्रकार कितने होते हैं, उनके कार्यों को याद करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे कि सेना, यहाँ बोला गया है सेना में अनुशासन के महत्व क्या होते हैं, उनमें आवश्यक पर आवश्यकता पर प्रकाश डालनी है कि जो सैनिक, जो सेना होती है, सेना में जो अनुशासन होता है उनके महत्व क्या है, अनुशासन रखने का महत्व क्या है, ये आप देखेंगे। अभिवृत्ति से आप क्या समझते हैं, ठीक है, और अफवाह क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है अफवाह और अभिवृत्ति बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है, इससे आप परिभाषा आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सैनिक समायोजन से आप क्या तात्पर्य है, मतलब क्या समझते हैं, ठीक है, तो आप इसकी परिभाषा याद करेंगे कि सैनिक समायोजन क्या होता है, इसकी परिभाषा। और यहाँ बोला गया है जो उत्पन्न समस्याओं का वर्णन करना है, कौन कौन सी इसमें समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं आप ये याद करेंगे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि सैनिक, जो सैनिक है यहाँ देखो, सैनिक संगठन में दल भाव जो भावना होती है, दल भावना के महत्व और दल भावना के विकास के उप, जो उपाय होते हैं उनकी व्याख्या करनी है, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट है कि जो सैनिक संगठन है उनके दल भावनों, जो दल भावना होती है उनके क्या क्या महत्व है दल भावना के, और दल भावना के विकास का जो उपयोग किया गया है वो उनकी व्याख्या करनी है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे जिसे बोलते हैं मानसिक प्रतिचलन एवं वृद्धि, या फिर वो कह सकते हैं बुद्धि परिवर्तन भी कह सकते हैं इसको। तो यहाँ देखो बुद्धि परिवर्तन क्या होता है, ठीक है, तो बुद्धि परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, उनके महत्व क्या है ये देखेंगे। और सैनिक और मनोविज्ञान में सन, आपको संक्षिप्त वर्णन करना है, जो सैनिक होते हैं और मनोविज्ञान में संक्षिप्त वर्णन करना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, सामाजिक व्यवहार के या सामाजिक व्यवहार की जो मूल प्रवृत्तियां होती हैं वो कौन कौन सी हैं, तो सामाजिक व्यवहार की जो मूल प्रवृत्तियां हैं वो कौन कौन सी है वो उसको याद करेंगे। और मनोविज्ञान का जो प्रणात्मक सिद्धांत है आप उसको देखेंगे। समूह कितने प्रकार के होते हैं आप ये याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। सीखने में कौन कौन से नियम है, तो सीखने के कौन कौन से नियम होते हैं उन नियमों को आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो आर्मी अल्फा परीक्षण होता है ये कैसा होता है, आर्मी अल्फा परीक्षण होता है इसके बारे में याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। साथ ही साथ आपसे पूछा गया है जो शिक्षण है, शिक्षण होते हैं उनके स्थानांतरण क्या है आप ये देखेंगे। शक्ति और नेतृत्व की उत्पत्ति के लिए जो आवश्यक परिस्थितियां होती हैं वो कौन कौन सी हैं वो आप याद करेंगे। इस पर टिक लगा लो अपने बुक नोट्स के इस पेपर पे। उसके बाद में नेक्स्ट पर टिक लगाएंगे बेटा, नेता के जो प्रमुख कार्य होते हैं और उनके मनोबल का महत्व क्या होता है आप उसके बारे में स्पष्ट करेंगे। और यहाँ देखो मनोबल को विकसित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं आप ये याद करेंगे। मनोबल को विकसित करने वाले तत्वों के बारे में याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दल भावना क्या है, दल भावना के बारे में याद करेंगे। और यहाँ बोला गया दल भावना क्या है ये याद करेंगे। और सैन्य जो प्रचार के है, सैन्य प्रचार में जो सफलताएं होती हैं उन सफलताओं के उपाय कौन कौन से हैं वो आप याद करेंगे, ठीक है। और यहाँ देखो यहाँ क्या बोला गया है सैन्य प्रचार में जो सफलताएं उनके उन, उनके उपाय के बारे में। और यहाँ बोला गया है देखो प्रचार के साधन कौन कौन से होते हैं, प्रचार के कौन कौन से साधन है। और यहाँ देखिए बोला गया है भय और आघात पर नियंत्रण उपाय क्या होगा। यदि भय और आघात है तो उस पर आप किस प्रकार से नियंत्रण कर सकते हैं और नियंत्रण करने के उपाय क्या है। तो ये क्वेश्चन थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप इन क्वेश्चनों को दोबारा से वीडियो देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। आप इस पर टिक लगा लो, नोट्स पे बुक आप जो इस पेपर जो आपकी आपके पास है उस पर टिक लगा लो अच्छी तरीके से, और यही याद करना है, इसके अलावा कुछ और याद नहीं करना है। Thank you for watching this video, bye bye दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए।